कोलारस थाना शेत्र में 25 सितंबर को गूना बाइपास मानीपूर में विरेंद्र जेन के गोदाम को चोरों ने निशाना बनाते हुए 25 कटे चना चोरी कर ले गए थे जानकरी मिलते ही कोलारस SDOP विजेई सिहयादो थाना प्रफारी जितेंद्र मावई घटना इस्तल पर पहुचे और मौके पर परताल की जिसके बाद कोलारस पुलिस ने मामला धर्ज कर मामले की जाश शुरू कर दी थी जिसके बाद CCTV के आधार पर चोरी में प्रयोग हुआ वाहन कोलारस श्युपूरी बाइपास के निकट निलेस खटिक के धाबे पर खड़ी थी जिसके बाद पुलिस ने वाहन के मालिक को पूस्ताज के लिए बुलाया तो उसने पूरी घटना उगल दी घटना को आरोपी रोहित जाटो पूत्र आशराम जाटो निवासी ग्राम मलहानी हाल सगट मौचन कॉलोनी पिछोर द्वारा अपने साथी संजित पूत्र राम सिह परिहार उम्र 28 वर्ष बादाम पूत्र अशोप केवट उम्र 24 वर्ष छोटी उम्री थाना भोती द्वार कोलारस में बिजली विभाग के सामने गोदाम से चोरी करना स्विकार किया कोलारस से इम्रान अली की रिपोर्ट अजय करते हैं गत्रक पकड़ा है जिसका घटना में प्रियोग किया गया था उसकी जानकारी ले रहे हैं यहान पहले एक्या मुकत कर चुके हैं तो इनको पता था कि यहां पर माल रखा रहता है उन्हीं का उसी ही जानकारी का उप्यूपी है यह बताए जा रहा है कि इसमें एक ब्यक्ति है जो मुख है वो कुछ तास्क पत्तों में पैसे आर गया था इसके लिए इस रास्ति कुछ न हाँ वो एक मोटिव हो कितने गाड़ी की कीमत मिला के सर लगवा पोने नौ लाक रुपे का माल जटा है अज़ा सर आन्ने जो पहले भी चूरी हुई है अभी कुछ दिन पहले उनकी सर कहां तक प्लिस परताल वकर जुड़ी है उनके भी हम बिल्कुल नजदिक हैं तीन-चार दिन में हम उनकी भी सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले